Class seven social science chapter one component of environment का हम सॉल्यूशन करेंगे। ये इसका सेकंड पार्ट है, इससे पहले हमने इसका फर्स्ट पार्ट कर लिया है और मैंने आपको क्लास सेवन के सोशल साइंस के सभी चैप्टर्स का एक्सप्लेनेशन करवा दिया है। आपको सभी चैप्टर्स का लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो आप एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कर लेना। तो हम डी पार्ट से शुरू कर रहे हैं। Answer the following question in brief. हमने क्वेश्चंस का आंसर देना है briefly. Name the major component of the environment. Environment के कौन से मेजर कंपोनेंट हैं वो हमने बताने हैं। तो दो मेजर कंपोनेंट है, फिजिकल ENVIRONMENT और बायोलॉजिकल ENVIRONMENT। ठीक है, फिजिकल ENVIRONMENT में नॉन लिविंग थिंग्स आती हैं जैसे कि मिट्टी, रिवर वगैरह, ठीक है, नदी। और बायोलॉजिकल ENVIRONMENT में क्या आती हैं, लिविंग थिंग्स आती हैं जैसे कि पेड़ पौधे, जानवर या फिर ह्यूमन बींग्स। ठीक है, तो दो तरह का होता है component of environment, physical environment and the biological environment are the two major component of the environment. ठीक है, ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। जिस बच्चे ने एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखा है, सबसे पहले वो एक्सप्लेनेशन वीडियो देखे, उसके बाद ही ये सॉल्यूशन वाला वीडियो देखे ताकि उसे अच्छे से समझ में आ जाए। तो सेकंड क्वेश्चन है, what is meant by sima and sial. Sima क्या है और सियाल क्या है? सीमा देखो एस आई, एस आई से बना है सिलिका और एम ए से बना है मैग्नीशियम। ठीक है, बिलो द सियाल लेयर, जो सियाल लेयर होती है उसके नीचे की जो लेयर होती है, below the sial layer the rocks are mainly rich in silica and magnesium are called sima. अब सियाल लेयर जो होती है उसके नीचे एक रॉक, देखो जो हमारी जो अर्थ है वो रॉक से बनी हुई है, उसमें रॉक्स हैं अर्थ के, जैसे हम ऊपर रहते हैं तो अर्थ के जो अगर नीचे जाएं तो सब क्या बनी हुई है, रॉक्स हैं उसमें। तो below the soil, below the sial layer, sial layer के नीचे क्या है भाई, रॉक्स आर मेनली रिच, जो रॉक्स पाई जाती हैं उसमें क्या मिलता है, अधिकतर सिलिका और मैग्नीशियम मिलता है, इसी को हम सीमा बोलते हैं। अब सियाल क्या है, the upper most part of lithosphere, जो हमारा लिथोस्फीयर है उसका अपर मोस्ट पार्ट है, सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है, इज कंपोज्ड ऑफ रॉक, इसमें कैसी रॉक्स हैं, ऐसी रॉक्स पाई जाती हैं जिसमें क्या है, सिलिका और एल्यूमिनियम ज़्यादा होता है, उसको हम क्या बोलते हैं भाई, सियाल बोलते हैं। तो ये दो क्वेश्चन हो गए हमारे।
थर्ड क्वेश्चन है इसका, mention the distribution of water in the northern and southern hemisphere. जो हमारा अर्थ है उसके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर कितना है, कितना कितना पानी पाया जाता है, तो ये अलग अलग है। The distribution of water is not uniform in both the northern and southern hemisphere. जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर है वो एक जैसा नहीं है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अलग से पाया जाता है और सदर्न हेमिस्फीयर में पानी की मात्रा अलग पाई जाती है। It is estimated that 43% of total area covered by water lies in northern hemisphere. पृथ्वी पर जितना भी पानी पाया जाता है उसका 43% कहाँ है भाई? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। और whereas the remaining 57% lies in the southern hemisphere. और जो जितना पानी पाया जाता है पृथ्वी पर उसका 57% सदर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है, यानी कि सदर्न हेमिस्फीयर में पानी की मात्रा ज़्यादा है। फोर्थ क्वेश्चन है इसका डी पार्ट का, give the literal meaning of four spheres of environment. देखो हमारा जो इन्वायरमेंट है उसके चार हम कह सकते हैं चार स्फीयर्स हैं उसमें, उसका हमने लिटरल मीनिंग बताना है कि उसका अर्थ क्या है, जो शब्द है उसका शाब्दिक अर्थ हमने बताना है कि क्या मतलब है इसका। तो चार इन्वायरमेंट के हमारे चार स्फीयर्स हैं, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, बायोस्फीयर। तो लिथोस्फीयर का हमने मीनिंग बताना है। लिथोस्फीयर का मतलब है the sphere of rocks, atmosphere का मतलब है द स्फीयर ऑफ एयर, और हाइड्रोस्फीयर का मतलब है स्फीयर ऑफ वाटर, और बायोस्फीयर का मतलब है स्फीयर ऑफ लाइफ। तो ये इजी क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट देखो फिफ्थ क्वेश्चन इसका, what is the atmosphere composed of. Atmosphere किससे बना हुआ है? तो एटमॉस्फेयर किससे बना हुआ है भाई? एयर से बना हुआ है, मिक्सचर ऑफ गैसेस से बना हुआ है। The atmosphere is composed of a mixture of gases which form an envelope around the earth. जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो मिक्सचर ऑफ गैसेस से बना हुआ है, जो जिसने हमारी पृथ्वी को चारों तरफ से ढक रखा है, एनवेलोप कर रखा है। ठीक है, मिक्सचर ऑफ गैसेस, अलग अलग तरह की गैसेस, कुछ गैसेस का नाम आपको भी पता होगा, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, ठीक है, इस तरह की गैसों से एटमॉस्फेयर बना हुआ है। अब आ गए हम ई पार्ट पे इसके, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन वन है इसका ई पार्ट का, differentiate between physical and biological environment. Physical और बायोलॉजिकल एनवायरनमेंट के बीच में हमने डिफरेंशिएट करना है कि क्या डिफरेंस है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है दैट फिजिकल एनवायरनमेंट इंक्लूड्स, जो फिजिकल एनवायरनमेंट होता है उसमें क्या इंक्लूड होता है, ऑल नॉन लिविंग थिंग्स, इसमें सभी नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, लाइक जैसे कि लैंड हो गया, धरती होगी, ज़मीन होगी, वाटर हो गया, एयर हो गया, ये क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, इनमें जीवन नहीं है। Whereas the biological environment includes all living things such as plants and animal. और जो बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट होता है उसमें लिविंग थिंग्स होती हैं, जैसे कि प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, ह्यूमन बींग्स हो गए। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है इसका, why is earth called the blue planet. Earth को ब्लू प्लैनेट क्यों कहते हैं, इसका क्या अर्थ है, मतलब क्यों कहते हैं इसको। तो the earth is called the blue planet because of abundance of water on its surface. Earth को ब्लू प्लैनेट हम इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी पाया जाता है। The water bodies that include river, और जो वाटर बॉडीज़ यहाँ पे पाई जाती हैं उसमें क्या क्या हैं, रिवर्स हैं, लेक्स हैं, सीज हैं और ओशियंस हैं। Cover 71% of earth surface, और जो अर्थ सरफ जितना भी अर्थ का सरफेस है उसका 71% पर क्या पाया जाता है भाई, पानी पाया जाता है, इसलिए इसको ब्लू प्लैनेट कहते हैं। जब पृथ्वी को हम ऊपर से देखते हैं, अंतरिक्ष से देखते हैं, जब स्पेस से देखा जाता है तो पानी के रंग जो जो ये पानी है वो ऊपर से नीले रंग का दिखाई देता है और हमें पृथ्वी भी नीले रंग की दिखाई देती है, इसलिए इसको ब्लू प्लैनेट बोलते हैं। अब इसका थर्ड क्वेश्चन है, define biosphere, why is it important for us. Biosphere को हमने डिफाइन करना है, इसकी डेफिनेशन बतानी है और ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है biosphere. The word biosphere literally means the sphere of life. अगर वर्ड की बात करें, इस वर्ड जो बायोस्फीयर है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है स्फीयर ऑफ लाइफ, यानी कि ये लाइफ का, जीवन का स्फीयर है। तो अगर डेफिनेशन देंगे तो biosphere is the narrow zone of contact between all other three spheres of environment where all kind of life exist. जो बायोस्फीयर है, ठीक है, वो एक नैरो जोन है contact between all other three spheres. जो दूसरे जो तीन स्फीयर्स हैं, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर, इनके बीच, इनमें, इनके बीच की एक ये क्या है, एक नैरो जोन है जहाँ पर लाइफ पाई जाती है, लाइफ एग्जिस्ट करती है। इट इज़ इम्पोर्टेंट, अब ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है biosphere? It is important to us because it provides necessary environmental condition for life on earth. ये हमारे लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो बायोस्फीयर है वो हमें प्रोवाइड कराता है ऐसी कंडीशन जिसके कारण अर्थ पे क्या होती है भाई, लाइफ होती है। अगर बायोस्फीयर ना हो तो अर्थ पे लाइफ नहीं होगी। नेक्स्ट है, explain with the help of an example how physical and biological component of the environment are interdependent. हमने एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करना है कि कैसे फिजिकल और बायोलॉजिकल कंपोनेंट एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। तो इसका आंसर होगा the physical and biological component of environment are interdependent Any major change in physical environment is bound to bring a change in accompanying biological environment. अगर फिजिकल ENVIRONMENT में कोई चेंज होता है तो उसका असर किस पे पड़ेगा? बायोलॉजिकल ENVIRONMENT में पड़ेगा। The change can be sudden और ग्रेजुअल। जो ये चेंज होता है जिसके जो इसका इफेक्ट पड़ेगा वो सडन भी हो सकता है और ग्रेजुअल भी हो सकता है, धीरे धीरे भी उस पर पड़ सकता है इफेक्ट। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल क्या लिया है, the development of soil takes year together and can not be visualised through our senses. जो सोयल जो बनती है, जो मिट्टी ऊपर वाली जो परत होती है मिट्टी की, जब वो बनती है तो उसको बनने में बहुत साल लग जाते हैं, ठीक है। और ये इतना स्लो चेंज होता है कि हमें दिखा आँखों से दिखाई नहीं देता, क्योंकि ये बहुत धीरे धीरे होता है। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, some changes are very sudden. जो कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं जो बहुत तेज़ी से होते हैं, like the changes brought about by the occurrence of an earthquake और वोल्केनो। जैसे कि कोई अर्थक्वेक आ जाए या वोल्केनो आ जाए, इसके कारण बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ी से चेंज हो जाता है। जैसे वोल्केनो आता है तो वोल्केनो क्या है, एक फिजिकल फैक्टर है, ठीक है, फिजिकल कंपोनेंट है। इसके कारण क्या होता है भाई, बायोलॉजिकल कंपोनेंट पे क्या पड़ता है, असर पड़ता है। एकदम से जहाँ पे भी ज्वालामुखी आता है वहाँ पर एकदम से आप कह सकते हैं कि वहाँ पे ज्वालामुखी का जो लावा होता है वो फैल जाता है और वहाँ का जो ENVIRONMENT है वो एकदम से चेंज हो जाता है। फिफ्थ है explain, question number five, explain two ways in which human beings are disturbing the natural environment. दो ऐसे आप रीज़न बताओ, ठीक है, दो ऐसे वेज बताओ जिसमें जो ह्यूमन बींग्स हैं, यानी कि हम जो नेचुरल ENVIRONMENT है उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं। कौन-कौन से वो तरीके हैं जिसको जिससे हम डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो human beings are disturbing, T U R आएगा, human beings are disturbing the natural environment by, कैसे कर रहे हैं? सबसे पहले है इंडस्ट्रियलाइजेशन, यानी कि फैक्ट्रियाँ वगैरह लगाना, ठीक है, ऐसा कोई काम करना, विच कॉजेज एयर पोल्यूशन। इसके कारण क्या होता है, फैक्ट्री वगैरह लगाने से क्या होता है, एयर पोल्यूशन होता है और वाटर पोल्यूशन होता है, जिससे क्या होता है भाई, ENVIRONMENT जो है वो डिस्टर्ब होता है। दूसरा क्या है, डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन यानी कि जंगलों की कटाई करना, पेड़ों की कटाई करना। Deforestation is causing global warming. Deforestation के कारण क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग होती है और and affect the natural environment badly, जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो हमारा नेचुरल ENVIRONMENT है वो बुरी तरह से क्या होता है, उस पर प्रभाव पड़ता है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया सॉल्यूशन इसका। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।